अरे क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया भाई क्या हो गया?
भाई मैं सेल का वेट कर रहा हूँ इतने दिन से मेरे साथ धोखा हो गया यार।
तो आ तो गई।
हाँ भाई सेल तो आ गई है, लेकिन आप में से काफ़ी लोगों को इस टाइम पे ऐसे ही गुस्सा आ रहा होगा, तो टेंशन मत लो, मैं आ चुका हूं आप सबके पैसे बचाने के लिए। इस टाइम पे अगर आप फ्लिपकार्ट अमेजोन चेक करोगे, Freedom Sale स्टार्ट हो चुकी है। मैंने जब इस सेल को एनालाइज किया ना तो इतना बुरा लगा यार, कैसे हम पूरा साल वेट करते हैं, 15 अगस्त की सेल पे हम ये चीज़ लेंगे या हम बिग बिलियन डे पे ये चीज़ लेंगे। अब पता है कि बिग बिलियन डे पे जो सेल आनी है वो थोड़ी अलग होगी अभी के कंपैरिजन में, लेकिन इतना फ़र्क कैसे ही डाल सकते हैं। पहले मैं आपको ज़रा अमेजन दिखाता हूँ, मैं बताऊँगा आपको कौन कौन से फ़ोन आपको बाय नहीं करने हैं, जिनका हल्ला मचाया जा रहा है, क्या प्राइसिंग है, क्या गलत है और क्या आप ले सकते हैं, सब बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। जैसे ही आप अमेजोन का पेज ओपन करोगे, ग्रेट फेस्टिवल सेल का बैनर मिल जाएगा, ठीक है। अब नीचे आओ, आप यहाँ पर देखो, पहला फ़ोन आपको क्या दिखाया जा रहा है, आईफोन 14। इसका जो प्राइस है ना वो यहाँ पर दिखाया गया है सिक्स फाइव ट्रिपल नाइन। और आपको याद होगा मैं इससे पहले आपको यही फ़ोन बता चुका हूँ कि आप sixty four sixty five thousand में आराम से बाई कर सकते हैं। मतलब पहले भी इसका यही प्राइस चल रहा था काफ़ी टाइम से, ऑफलाइन में भी डिस्काउंट अच्छा मिल रहा था और अब सेल के नाम पे भी इसको इसी प्राइस पे बेचा जा रहा है। तो अभी आप इसको लेने की गलती मत करना, because big billion day पे ये फ़ोन आपको 50-55 इस रेंज में आराम से देखने को मिलेगा। और ये हम हर साल देखते आए हैं, जो बिग बिलियन डे आते हैं वहाँ पर जो लेटेस्ट आईफोन चल रहा होता है ना उसका प्राइस कम किया जाता है, because अब क्या है ना आईफोन 15 सीरीज लॉन्च हो रही है तो उसके बाद इसका प्राइस तो कम होना ही है, तो अभी कोई सेंस नहीं बनता। इसके बाद है अपना one plus Nord C three five G. अब ये ठीक है, 25,000 का ये फ़ोन दिख रहा है और इसकी सेल भी अभी स्टार्ट हो रही है। स्नैपड्रैगन सेवन एटी टू जी इस फ़ोन में है, जो कि सक्सेसर है seven seventy eight G plus का। तो इससे मुझे उम्मीद है, मैं टेस्ट करके आपको बताऊंगा भाई, मुझे पैकेज ये अच्छा लग रहा है ऑन पेपर देखकर। फिर है Samsung Galaxy M thirty four five G, पहले भी मिल रहा था 17,000 का मिल रहा था आराम से, कोई ना कोई ऑफर हर टाइम इस पर चलता ही रहा है जब ये फ़ोन ये फ़ोन लॉन्च हुआ है। तो अभी सेल के चक्कर में तो 17 का मत लेना, वैसे आपको 15-20 के बीच में सैमसंग का फ़ोन चाहिए तो ये उस रेंज में ठीक है फ़ोन। बाकी मेरी उम्मीद थी ये 15 तक फ़ोन आएगा, इसकी वैल्यू उतनी बिल्कुल सही थी। फिर है आपका Redmi 12 5G, इसकी भी अभी न्यू लॉन्च आई है, सेल अब स्टार्ट हुई है, तो स्नैपड्रैगन फोर जेन टू इस फ़ोन में अवेलेबल है। इसको भी मैंने अभी टेस्ट करना है ऑन पेपर देखकर, ये भी अच्छा पैकेज लग रहा है। बाकी Realme Narzo 60 17,000 का कुछ भी यहाँ पर स्पेशल डिस्काउंट नहीं है। और iQOO Neo seven Pro five G three two four double nine, जबकि 32,000 का ये फ़ोन पहले भी आ चुका है जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ है या पहले मिलता रहा है फ़ोन, तो इस रेंज में फ़ोन अच्छा है बट सेल में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पर नहीं दी गई है। मोटोरोला रेजर 40 ये भी कुछ खास डिस्काउंट नहीं है। लावा अग्नि 2 अच्छी बात है, 21 का आपको मिल रहा है, ये मिल रहा है वो बड़ी बात है, तो इसको आप बाय कर सकते हैं अगर आपको इस रेंज का फ़ोन चाहिए तो। फीचर्स वगैरह यहाँ पर कमाल के दे रखे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वन प्लस नॉर्ड थ्री वही 33,000 का ये फ़ोन मिल रहा है हमें, ये मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। हमने अभी 4 फ़ोन का कंपैरिजन किया था, Nothing phone 1, iQOO Neo seven Pro और वन प्लस नॉर्ड थ्री, साथ में वन प्लस इलेवन are. वो आप चेक कर लेना, हमने सब बताया है इस फ़ोन को बाय क्यों नहीं करना है।
इसके बाद है Samsung Galaxy M thirteen ignore, नौ हज़ार छः सौ पचास इस फ़ोन का प्राइस दे रखा है। रेडमी ट्वेल्व सी हो गया, नार्जो सिक्सटी प्रो हो गया, इग्नोर, तेईस हज़ार का ही मिल रहा है ये फ़ोन भी अभी ऑफर लगाकर। सब फालतू के डिस्काउंट लगा रखे हैं, कुछ भी खास यहाँ पर नहीं है। अब मैं सीधा फ्लिपकार्ट पे आता हूँ because Amazon पे तो रेडमी नोट ट्वेल्व एक दिख रहा है पंद्रह हज़ार का, ये काफ़ी टाइम से इसका प्राइस कम हो चुका है। एम आई की साइड पे तो ये पंद्रह का कब से फ़ोन मिलना स्टार्ट हो गया था। तो वैसे अगर मैं देखता हूँ ना पंद्रह का फ़ोन ये ठीक है। Samsung A thirty four five G भी आपको मिल रहा है सत्ताईस हज़ार का। ऑफलाइन में आप जाके देखो पच्चीस में ये फ़ोन आराम से मिल जाएगा आपको। ऑनलाइन के चक्कर में मत आना इस फ़ोन के लिए because ये ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन है। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है, वीडियो को लाइक और Subscribe करना मत भूलिएगा और मस्त वाले शॉर्ट्स आपके लिए लेकर आ रहा हूँ मैं, जिसके लिए बने रहिए चैनल के साथ। मेन मुझे बुरा इस बात का लग रहा है, जो प्राइसिंग हमें बिना सेल के दिख रही थी उनसे अगर मैं कंपैरिजन करता हूँ कुछ यहाँ पर ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है। अमेज़न पे तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। अब मैं फ्लिपकार्ट यहाँ पर देखता हूँ, फ्लिपकार्ट पे तो कई दिनों से सेल का बैनर लगा हुआ था, पहले किसी और नाम से था, फिर नाम चेंज करके कुछ और हो गया, अब उसको नाम चेंज करके हो गया अपना बिग सेविंग डेज। सबसे पहले है Samsung Galaxy F twenty three five G, तेरह हज़ार का ये फ़ोन आपको मिल जाएगा। अब तेरह हज़ार में वैसे मैं देखता हूँ ना परफॉर्मेंस यहाँ पर बहुत तगड़ी आपको मिलेगी, लेकिन मुझे लगता है अब ये फ़ोन बहुत पुराना हो गया है, तो फ़िलहाल भूल जाओ। वैसे मैं इस फ़ोन को ना कुछ टाइम पहले वाली सेल में ग्यारह हज़ार का भी देख चुका हूँ, ये भी मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ अभी। सैम गैलेक्सी एफ थर्टीन भूल जाओ, Poco X five five G, Moto G sixty two, ये दो एक अच्छे स्मार्टफोन्स हैं जो आपको अच्छी प्राइसिंग पे मिल रहे हैं। पंद्रह हज़ार का आपको मिल जाएगा Poco X five five G और पंद्रह हज़ार में Snapdragon six ninety five, AMOLED display, ninety hertz का रिफ्रेश रेट, ये जो पूरा पैकेज बना रखा है ना, काफ़ी बढ़िया पैकेज है इस रेंज का ये। बाकी मोटो जी सिक्सटी टू की जहाँ तक बात है, इसका प्राइस भी चौदह हज़ार मुझे काफ़ी अच्छा लगा, लेकिन यहाँ पर बस यह है कि एमोलेड डिस्प्ले आपको नहीं मिलता, आईपीएस पैनल है। अगर आपको क्लीन यूआई चाहिए, यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा चाहिए, तो इस फ़ोन में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, पैसा आपका वेस्ट नहीं होगा। चौदह हज़ार में बहुत बढ़िया ये मुझे फ़ोन लगा। फिर है Samsung Galaxy S twenty one F E five G, ये फ़ोन आपको मिल जाएगा वही टू नाइन ट्रिपल नाइन में। कब से मैं बता रहा हूँ कि तीस हज़ार के आसपास ये फ़ोन मिल रहा है, अभी भी वही प्राइस है इसका। फ़ोन अच्छा है, आप देख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम कुछ आईफोन की तरफ नज़र मारते हैं ना, आईफोन लेने का बेस्ट टाइम होता है फ्लिपकार्ट या अमेज़न की जो आगे सेल आती है ना फेस्टिव सीजन में, बिग बिलियन डेज हो गए या ग्रेट इंडियन फेस्टिवल हो गया, वो बेस्ट टाइम रहता है। अभी तो लूट मचा रखी है। अगर आप देखेंगे आईफोन इलेवन थर्टी एट थाउजेंड का बेचा जा रहा है यहाँ पर, जो कि तीस से कम हम ऑलरेडी देख चुके हैं कुछ टाइम पहले। और जो आपको मिल रहा है आईफोन फोर्टीन प्लस, आईफोन 14 आपको दिखा रहा है सिक्सटी सेवन थाउजेंड का। आपको अमेज़न पे ये और कम प्राइस में मिल रहा है, वहाँ से लेना लेना है तो बाकी रिकमेंड मैं नहीं कर रहा इसको, भूल जाओ आप अभी बिग बिलियन डे में लेना। आईफोन ट्वेल्व फिफ्टी टू thousand seven fifty rupees iPhone twelve, जो कि हम चालीस हज़ार में पिछली सेल में बाय कर चुके हैं, और ये फिर से आपको पैंतीस हज़ार तक देखने को मिलने वाला है अगली सेल में। तो अभी आप इसको भी भूल जाओ। आईफोन 14 प्रो ये सब तो दोस्तों महंगे ही हैं, इसको तो छोड़ो। और आईफोन जो 13 है वो दिखाया जा रहा है 56,500 का। ये फ़ोन आपको 40 के अंदर मिलने वाला है। You know third three nine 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 ये बैनर लगने वाला है इसका। फ्लिपकार्ट पे आप चेक कर सकते हैं बिग बिलियन डे के टाइम पे। तो इस टाइम पे कोई सेंस नहीं बनती इस फ़ोन को इस प्राइस पे बाय करने की। कुछ यहाँ पर स्पेशल डील नहीं है, कुछ टाइम पहले भी ये फ़ोन इतने का ही मिल रहा था। अगर हम और नीचे आते हैं तो पिक्सल सिक्स से पच्चीस हज़ार का मिल रहा है। मुझे पता है आपके माइंड में बहुत ज़्यादा लालच आ चुका होगा इसकी ये प्राइसिंग देखकर। क्या आपने सोचा इसकी इतनी प्राइसिंग क्यों की गई है? रीज़न वही है, ये फ़ोन वैल्यू फॉर मनी नहीं था जब से ये फ़ोन लॉन्च हुआ था। अब कोशिश कर रहे हैं ये लोग कि प्राइसिंग कम करके इसका स्टॉक ख़त्म किया जाए। अब यहाँ पर ना तो हाई रिफ्रेश रेट है, ना तो इसमें कैमरा अच्छा है कैमरा, लेकिन उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि मैं कह दूं कि पिक्सल है तो इसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। और ना ही यहाँ पर आपको ऐसा यूज़र एक्सपीरियंस उतना कमाल का होगा। बग्स यहाँ पर भर भर के आपको मिलेंगे। बाकी पोको का ये फ़ोन है रियलमी 11 प्रो सीरीज़। कितना लोग वेट कर रहे थे 11 प्रो प्लस या प्रो, प्रो का प्राइस कम होगा, नहीं हुआ यार, सब वही है। सत्ताईस हज़ार का मिल रहा है प्रो प्लस और तेईस हज़ार का मिल रहा है आपको 11 प्रो। अब तेईस का ही नार्जो 60 प्रो है, तो क्या फ़र्क रहा दोनों में, जबकि उन्होंने मटेरियल में फ़र्क डाला हुआ है। नार्जो 60 प्रो में जो मटेरियल है वो लेदर उतनी प्रीमियम नहीं है जितनी की है रियलमी 11 प्रो की। कैमरा भी वहाँ पर कम कर दिया इसके कंपैरिजन में, तो हम वो क्यों लेंगे, ये क्यों नहीं लेंगे? तो सीधी बात है, तेईस हज़ार में ये फ़ोन अच्छा है, वहाँ पर मैं इसको मना नहीं कर रहा, वैसे प्राइसिंग और कम होनी चाहिए थी। अब प्राइसिंग हम किसकी की है, रेडमी नोट ट्वेल्व प्रो की, जो कि हमें पता है हमें बाय करना ही नहीं है, क्यों-, क्योंकि वो फ़ोन जब से आया है ना तब से वो फ़ोन ख़त्म सा हो चुका है मार्केट से, क्योंकि उसके बाद जो और फ़ोन लॉन्च हो गए हैं उन्होंने पूरी टक्कर दे दी है इस स्मार्टफोन को। अगर मैं और नीचे आकर देख रहा हूँ ना तो यहाँ पर एक तो इन्फिनिक्स हॉट थर्टी आई है, सात हज़ार का ये फ़ोन मिल रहा है। ये मैं आपको रिकमेंड करूँगा because सात हज़ार में नाइन्टी हर्ट्ज़ का refresh rate, one twenty eight G B storage, ये अपने आप में बड़ी बात बन जाती है, वरना एक सौ अट्ठाईस जी बी कोई हमें देता नहीं है इस प्राइस पे। अगर मैं इसकी परफॉर्मेंस की बात करता हूँ ना, इस फ़ोन में मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी सेवन है जो सॉलिड नहीं है प्रोसेसर, लेकिन नॉर्मल यूज़ में या एंट्री लेवल फ़ोन के हिसाब से सही है। पोको एक्स फाइव प्रो बीस हज़ार का मिल रहा है, बीस हज़ार में डील अच्छी है। इसमें Snapdragon seven seventy eight G या फिर एमोलेड डिस्प्ले, हाई रिफ्रेश रेट, बढ़िया पैकेज है। Vivo T two five G सत्रह हज़ार का काहे का भाई, काहे को हम भरें इस पर सत्रह हज़ार रुपये। स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव है, एमोलेड डिस्प्ले है, वो अच्छी बात है, पंद्रह में होता तब बात समझ आती। रियलमी सी फिफ्टी फाइव कितने टाइम से बता रहा हूँ आपको, दस हज़ार पाँच सौ में मिल रहा है, कोई नई बात नहीं है यहाँ पर। वीवो टी टू एक्स तेरह हज़ार का है यार, क्या कर रहे हैं ये तेरह हज़ार में? यहाँ पर हाई रिफ्रेश रेट भी आपको नहीं मिल रहा, प्रोसेसर भी उतना सॉलिड नहीं है, डायमेंसिटी सिक्स ज़ीरो टू ज़ीरो इस फ़ोन में अवेलेबल है। बाकी ये सैमसंग एफ फोर्टीन में देख रहा हूँ ग्यारह नौ सौ नब्बे, इसका प्राइस अच्छा है लेकिन नया नहीं है। पहले हम ये फ़ोन इतने का कई दिन से बाई कर रहे हैं। भाई अगर आपको सैमसंग का बजट फ़ोन चाहिए ना, ये फ़ोन आपको निराश नहीं करेगा, पैसा वसूल है। छः हज़ार एम एच की बैटरी है, कैमरा फ़ोन का काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। रियलमी टेन प्रो अठारह हज़ार सत्रह पाँच सौ का इग्नोर कर दो, वैल्यू फॉर मनी नहीं है। ऐसी नोट सी थ्री लाइट वगैरह है, वो सब फ़ोन भूल जाओ। अगर आपको हज़ार दो हज़ार और कम भी मिल रहा हो ना, तब भी आप मत लीजिएगा, परेशान हो जाओगे ले लिया तो। अगर हम और आके देख रहे हैं तो मोटो जी थर्टीन नौ हज़ार दो सौ पचास में मिल रहा है आपको, अच्छी बात है। नौ हज़ार दो सौ पचास में one twenty eight G B storage, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस, ये इस फ़ोन की थोड़ा फ़ायदा होगा आपको इसका। नथिंग फ़ोन वन सत्ताईस दो सौ पचास, अभी पच्चीस का फ़ोन आने वाला है ये, तो अभी मत तो इसको पच्चीस में लेना। नथिंग फ़ोन टू में कोई भी एक्स्ट्रा ऑफर नहीं मिला हमें, खास फोर्टी टू थाउजेंड का ये फ़ोन बाय कर सकते हैं। ये चालीस के अंदर मेरे अकॉर्डिंग आना चाहिए था फ़ोन इस ऑफर में। तो आप ये चीज़ समझ जाओ, मैंने आपको जो चार पांच फ़ोन बताए हैं ना, इनमें से दो फ़ोन है, पोको एक्स फाइव है और मोटो जी सिक्सटी टू है, जिनकी प्राइस में थोड़ा बदलाव दिखा है। बाकी जो रिकमेंड करने वाले फ़ोन थे वो मैंने आपको बता दिया इस वीडियो में। साथ में एक इन्फिनिक्स जीरो फाइव जी फ़ोन है, वो भी आप लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए ना टॉप क्लास की परफॉर्मेंस, वो भी कम प्राइस पे, तो यहाँ पर है डायमेंसिटी नाइन ट्वेंटी प्रोसेसर, ये भी आपको बिल्कुल निराश नहीं करेगा, बहुत अच्छी गेमिंग वगैरह आप इस फ़ोन में कर पाएंगे। और इसके अलावा तो कुछ भी नहीं है। बाकी आप बताओ आपका क्या ओपिनियन है इस सेल के बारे में। फ़िलहाल तो dont buy wrong phone. मैं उम्मीद करता हूँ आपको हेल्प मिली है आज की वीडियो से। मिली हो लाइक करो, शेयर करो। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.